झगड़ालू सास और लालची बहू पार्ट 2। रिकैप। घर में बस आपकी चलती है, आप जैसा बोलो वैसा करेंगे। इस तरह अपनी सास के बारे में बोलकर फोन में वीरैया से अपने मन की बात बुलवाकर लाख रुपए लेकर बिना किसी को बताए शॉपिंग पर जाकर उन सारे पैसों को खर्च करने वाली बहू और उसका नाम का इस्तेमाल करके लाख रुपए उधार लेने वाली गुंडम्मा को अपनी बहू पर कितना ज्यादा गुस्सा आया था, इससे पहले की कहानी में हमने देखा था। अब देखते हैं आगे क्या हुआ। गुंडम्मा ने शॉपिंग से आई हुई अनसुईया को दरवाजे के पास ही खड़ा रखा और उसे खूब डांटा। इधर अनसुईया अपनी सास के गुस्से और डांट की फिक्र ना करते हुए अपने कमरे में आराम से चली गई। इस तरह अनसुईया अपनी सास की परवाह किए बिना अपने मन में जो भी आता था किया करती थी। अपनी बहू की करतूतों को देखकर गुंडम्मा हमेशा उस पर चीखती चिल्लाती रहती थी। दिन बीतते गए। एक दिन सोमू और रंगैया हॉल में बैठकर बातें कर रहे थे।
पिताजी, अपने घर की ये औरतें कब बदलने वाली हैं? माँ की आवाज बहुत बड़ी है और इसका लालच बहुत बड़ा। क्या करे पिताजी?
इस तरह कहते हुए वो अपने पिता की तरफ देखता है, लेकिन रंगन्ना अपनी जगह बैठे बैठे ही सोया जा रहा था। ये देखकर सोमू दंग रह गया और उसके पिताजी के ऊपर हाथ रखकर उसे जोर से हिलाया।
पिताजी!
सोमू के हिलाने की वजह से डर के मारे रंगन्ना,
क्या बात है बेटा, इतनी जोर से क्यों हिलाया? हाँ, ऐसा लग रहा था मानो मेरा दिल अभी रुक जाएगा। और नहीं तो क्या पिताजी, आप मेरी बात सुने बिना अपना ही कुछ सोचते हुए आराम से सोए जा रहे थे। ऐसा ही है तो मैं यहाँ क्या करूँ?
इस तरह सोमू बोला तो रंगन्ना,
हाँ, क्या बेटा, अपने ही मुंह में बड़बड़ाए जा रहे हो? जो भी कहना है जरा जोर से बोल।
इस तरह बोल रहा था तो सोमू अपना सर पकड़कर,
हे भगवान, ये सब क्या हो रहा है? माँ की आवाज तो बहुत ऊंची है, बापू को सुनाई नहीं देता और मेरी बीवी को लालच ज्यादा है और मुझे इन सब से परेशानियां ज्यादा हो रही हैं। हे प्रभु, मेरे नसीब में क्या लिखा है आपने?
इस तरह बड़बड़ा रहा था तो रंगन्ना बोला,
अरे बेटा, फिर से कुछ बड़बड़ाए जा रहे हो? हाँ, कुछ नहीं पिताजी, चलो खेतों तक जाकर आते हैं। अच्छा, कोई बात नहीं, तो यहाँ बैठे बैठे करें तो क्या करें, चल जरा खेतों में होकर आते हैं।
ये बात सुनकर सोमू परेशान हो गया।
हे भगवान, पिताजी मैंने भी तो यही कहा था।
इस तरह वो अपना सर पीटते हुए अपने पिताजी को वहां से लेकर चला गया। उनके बाहर जाते ही अनसुईया हॉल में आकर बैठते हुए बोली, हाँ, सुबह से आराम से बैठने को ही नहीं मिला, थोड़ी देर बैठकर आराम से टीवी देखती हूँ। इस तरह सोचते हुए वो टीवी ऑन करती है। टीवी में एक न्यूज़ आता है, हमारी प्रजा के लिए एक शॉकिंग न्यूज़, अब एक भिखारी भी लखपति बन सकता है और एक लखपति करोड़पति बन सकता है। इस तरह वो एंकर बोल रही थी तो अनसुईया बड़े लालच से देख रही थी। आप लोग जानना चाहते हो कैसे? बहुत आसान है। आप लोगों के पास रखा हुआ सोना चांदी सब हमें दे दीजिए और हम उन्हें विदेशों में बेचकर उससे 10 गुना ज्यादा पैसा आपको देंगे। आप सोच रहे होंगे कि हमें कांटेक्ट कैसे करेंगे? वो भी बहुत आसान है। हम लोग ही आपके फोन पर मैसेज भेजेंगे। अगर आप बैठे बैठे करोड़पति बनना चाहते हो तो उस मैसेज वाले नंबर को तुरंत फोन कीजिए। वो बस बोल ही रही थी कि इतने में करंट चला जाता है। ये देख अनसुईया, अरे रे, ये पावर को भी अभी जाना था। हे भगवान, वो मैसेज मुझे जल्दी से जल्दी आ जाए तो कितना अच्छा होगा। हमारे घर में रखे हुए सारा सोना उन्हें देखकर बस एक दिन में करोड़पति बन जाती। इस तरह अनसुईया सोचने लगी। वो बस सोच ही रही थी कि उसके फोन पर मैसेज आता है। उस मैसेज को देखकर खोलकर पढ़कर वो खुश होने लगी। हे भगवान, मैं जानती हूँ कि आप हो, मैं बस इसके बारे में सोच ही रही थी और आपने मेरे फोन पर मैसेज भेज दिया। Thank you so much भगवान। इस तरह बोलते हुए वो उस नंबर पर फोन लगाती है। विजय नाम का आदमी फोन उठाता है और बोलता है,
हेलो, कौन है आप?
सर, मैंने आपका मैसेज अभी पढ़ा है और टीवी पर भी देखा है, इसीलिए फोन कर रही हूँ। मेरे पास बहुत सारा सोना और चांदी है, आप उन्हें लेकर मुझे तुरंत करोड़पति बना दीजिए सर। इस तरह कहा। अनसुईया की बात सुनकर विजय,
देखिए, ये सब तुरंत होना बहुत मुश्किल है, बहुत सारे लोग पहले ही इंतजार कर रहे हैं। आपका नंबर है 1,50,111। उन सबका हो जाने के बाद ही हम आपको कॉल करेंगे।
अरे सर सर सर, ऐसा मत कहिए, उन सबसे पहले मुझे ही करोड़पति बनना है। चाहे तो मैं आपको थोड़ा कमीशन भी दे दूंगी।
अरे ओ मैडम, मुझे देखकर आपको क्या लगता है? क्या आपको मैं ऐसा दिखता हूँ कि सबके पास चिल्लर और कमीशन लेकर जीऊँ?
सॉरी सर, आप ही कुछ ना कुछ तिकड़म करके मुझे ही सबसे पहले करोड़पति बनाइए ना।
हाँ ठीक है ठीक है, अभी आपको मैं जो एड्रेस देने वाला हूँ, कल अपना सोना और चांदी वहाँ ले आइए। एक हफ्ते 10 दिन में हम आपको करोड़पति बना देंगे, ठीक है?
ठीक है सर। ऐसा बोलकर उसने फोन रख दिया। अगले दिन अपने घर में रखे सारे सोने और चांदी को विजय के बताए हुए एड्रेस पर ले गई और सब कुछ देकर वापस आ गई। वो बड़ी खुशी खुशी घर वापस आ गई। घर आकर अपने पति से बोली, अरे सुनते हो, अभी जमींदार जी के पास जो 100 एकड़ की जमीन है ना, उसे खरीदने के लिए हमें क्या करना होगा? इस तरह उसने अपने पति से पूछा। अपनी पत्नी की बात सुनकर सोमू दंग रह गया।
पूछ रही है 100 एकड़ की जमीन खरीदने के लिए क्या करना है? एक बात बता, तूने अपने सर पर तेल लगाया है ना?
नहीं जी, घर में तेल खत्म हो गया है।
सर पे लगाने के लिए घर में तेल नहीं है और तुझे 100 एकड़ की जमीन चाहिए। एक औरत ने तेरी तरह ही तेल लगाने से जड़ों में तेल लग रहा है, इसलिए सारे बाल मुंडवाकर विग बनाकर उन पर तेल लगाया करती थी।
मेरी तो कुछ समझ में नहीं आया।
तेरी करतूतें क्या मेरी समझ में आती हैं? हम लोग चुपचाप तेरी करतूतें सह नहीं रहे क्या?
इस तरह बोलते हुए वहाँ से चला जाता है। इधर अनसुईया बड़ी खुश हुए जा रही थी कि वो जल्द ही करोड़पति बन जाएगी। दिन बीतते जा रहे थे। देखते ही देखते 10 दिन बीत जाते हैं। 10वें दिन गुंडम्मा अपने कमरे से चिल्लाते हुए बोली, अनसुईया, अरे ओ अनसुईया, कहाँ मर गई करमजली? क्या बात है सासू माँ? पूछ रही है क्या बात है? अलमारी में रखा मेरा सोना कहाँ गया? तूने ही निकाला है ना? इस अलमारी की चाबी तेरे पास और मेरे पास ही रहता है, किसी और के पास नहीं। सच सच बता। इस तरह गुंडम्मा बोल रही थी तो अनसुईया, हाँ सासू माँ, बस एक दिन के लिए धीरज धरिए, कल सुबह तक हम लोग करोड़पति बन जाएंगे। इस तरह बोल रही थी तो गुंडम्मा आश्चर्यचकित होकर, क्या कहा, सुबह तक हम लोग करोड़पति बन जाएंगे? तुझे क्या हीरो की खान मिल गई है? अरे सासू माँ, ये तो उससे भी बढ़कर है। एक भिखारी लखपति और एक लखपति करोड़पति बनने का जो चांस है ना।
हाँ हाँ, अभी रुक जा, क्या कहा फिर से बोल।
एक भिखारी लखपति बनने का और एक लखपति करोड़पति बनने का बहुत अच्छा चांस। इस तरह अनसुईया ने कहा। तुरंत गुंडम्मा बहुत गुस्से में आ गई और जोर जोर से चिल्लाने लगी, अरे तेरे लालच का सत्यानाश हो, अरे करमजली, तूने मेरा सारा घर बर्बाद कर दिया है ना, तुझे क्या किसी पागल कुत्ते ने काटा था?
Acho chango eh.
इस तरह वो अपनी मर्जी से जोर जोर से चिल्लाने लगी। इन बातों को सुनकर, क्या बात है सासू माँ? पूछ रही है क्या हुआ? अरे एक बात बता, 10 दिन पहले जब तू न्यूज देख रही थी तो आधे में ही करंट चला गया था ना? हाँ सासू माँ, आपको कैसे पता? अरे तूने सिर्फ आधा ही न्यूज सुना था, बाकी न्यूज मुझे पता है, ये देख। इस तरह बोलकर उसने उस न्यूज को YouTube में दिखाया। उस मोबाइल में अनसुईया ने टीवी पर जहाँ तक देखा था उसके बाद का न्यूज आ रहा था। इस तरह उस नंबर पर फोन कीजिए। इस तरह का आपको कोई भी मैसेज आए तो कृपा कर कर उस पर विश्वास मत कीजिए, खबरदार रहिए। आजकल चोर उचक्के जिन लोगों को पैसे की बहुत लालच होती है उन लोगों को ऐसी बातें बताकर उनके पास के सारा सोना और पैसा लूट रहे हैं, सावधान रहिए। इस तरह उस एंकर ने कहा। ये सुनकर अनसुईया दंग रह गई।
इसका मतलब अब मैं उल्लू बन गई हूँ क्या? बोल रही है उल्लू बन गई, तूने 10 लाख रुपए का सोना बर्बाद कर दिया है। इस तरह वो अनसुईया को डांट रही थी और अनसुईया अपनी गलती के बारे में सोच सोच कर दुखी हो रही थी। हाय राम, ये सब क्या हो गया।
आप सबको प्रणाम, मैं आप सबकी मनपसंद सास हूँ।
हाय, और मैं आप सबकी चहेती बहू हूँ।
अब से आप लोगों का मन बहलाने के लिए
और आप लोगों को खुश करने के लिए हम maha tv के साथ आप लोगों से मिलने आ रहे हैं। तो अब देर किस बात की, अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
नोटिफिकेशन के लिए घंटी बजाना ना भूलिए। आपको सास पसंद है
या बहू पसंद है, कमेंट्स में जरूर लिखिए। देखते रहिएगा maha tv.